X दस dino mein ek chauthai kaam kar sakta hai, Y चालीस dino mein चालीस परसेंट काम कर सकता है और Z जो है वो तेरह dino mein एक बटा तीन काम कर सकता है। तो कौन पहले काम पूरा करेगा, यानी तीनों का हमारे को अलग अलग पता होगा कि कौन कितने दिन में टोटल काम करता है, तो वहाँ से हम आइडिया लगा देंगे, हम एग्जैक्ट अमाउंट निकाल देंगे। ये थोड़ा सा परसेंटेज का है, थोड़ा सा क्वेश्चन घुमाया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। तरीका वही, एक ही तरीका चलेगा, हर एक चैप्टर में एक या दो फॉर्मूले ही यूज़ करने हैं हमने, और सभी चैप्टर जो है इसके अंदर एक या दो फॉर्मूले से हम इसको अटेम्प्ट करेंगे। ज़्यादा फॉर्मूले याद नहीं करने, ज़्यादा फॉर्मूलों में फिर उलझ जाते हैं, एग्ज़ाम के टाइम पे बच्चा कंफ्यूज हो जाता है कौन सा फॉर्मूला लगेगा। तो मेरा काम होता है एक या दो मैक्सिमम फॉर्मूले यूज़ करके हम सारे के सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लें। सेल्फ अटेम्प्ट करने के लिए Flame Institute dot com website पे जाइए। अभी ऐप जो है अंडर कंस्ट्रक्शन है, अभी तैयार हो रही है ऐप, कुछ दिन में तैयार हो जाएगी, फिर ऐप पे आप उसको कर सकते हैं काम। लेकिन तब तक Flame Institute ये लिखा हुआ है, Flame Institute dot com, okay, this is Flame Institute dot com पे जाना है। नाउ सवाल क्या है, एक्स दस दिन में एक chauthai kaam kar sakta hai, यानी कि एक chauthai kaam दस दिन में करता है। एक chauthai का मतलब पच्चीस प्रतिशत, चौथा हिस्सा। एक्स एक chauthai kaam करता है दस दिन में, एक बटा चार काम करता है दस दिन में, बीस दिन में एक बटा चार और कर देगा, यानी आधा हो जाएगा, एक बटा चार प्लस एक बटा चार, एक बटा दो हो जाएगा। और चालीस दिन में वो सारा का सारा काम हो जाएगा, यानी दस को अगर चार से गुणा कर दें तो टोटल काम कितने दिन में करेगा, चालीस दिन में। एक बटा चार हिस्सा दस दिन में करता है तो टोटल कितने दिन में करेगा, दस गुणा चार, उल्टा करके लगा देंगे चार बटा एक, ठीक है, चालीस दिन में काम खत्म करेगा टोटल। सारा काम नहीं बताया कि दस दिन में करता है, उसका चौथा हिस्सा करता है। एक रुपये का सौ का चौथा हिस्सा पच्चीस होता है, यानी पच्चीस परसेंट काम। और उसके बाद अगला क्या है, Y चालीस दिन में चालीस परसेंट काम कर सकता है, यानी जो Y है वो चालीस परसेंट काम चालीस दिन में करता है। परसेंट का मतलब क्या होता है, चालीस बटा सौ, यहाँ पे क्या किया था, एक बटा चार को दस से दस दिन में करता है तो टोटल कितने दिन में करेगा, इसको उल्टा करके लगा दिया चार बटा एक। अब यहाँ पे चालीस यूनिट काम करता है, चालीस परसेंट चालीस परसेंट चालीस दिन में करता है, तो इसको उल्टा करके लगा देंगे, यानी सौ बटा चालीस, तो ये हो जाएगा वाई पूरा का पूरा काम कितने दिन में करेगा, चालीस से चालीस कट गया, यानी कि सौ दिन में करेगा। ये चालीस दिन में करेगा और ये सौ दिन में करेगा। उसके बाद क्या है कि जेड जो है वो एक बटा तीन हिस्सा तेरह दिन में करता है। यहाँ पे लिख देते हैं कि जेड जो है एक बटा तीन हिस्सा तेरह दिन में करता है, तो टोटल काम कितने दिन में करेगा, तीन बटा एक, यानी कि उनतालीस दिन में, उनतालीस दिन में काम करेगा। तो सबसे कम काम जो है जल्दी से जल्दी पूरा कौन करेगा, काम का तो टोटल हिस्सा दिया है जितना भी, वो हमें लेने की आगे ज़रूरत ही नहीं है कि सारा काम ये उनतालीस दिन में ख़त्म करता है, ये चालीस दिन में करता है और ये सौ दिन में करता है। तो जेड जो है सबसे पहले काम ख़त्म करके एक साइड पास से हो जाएगा, एक साइड में बैठ जाएगा। सो आंसर is Z. ठीक है।